Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो के अंदर बात करने वाले क्या मंडे को मार्केट में स्ट्रॉन्ग पुल बैक आ सकता है, क्या मंडे मार्केट में पार्टी फिर से कंटिन्यू रह सकती है, कौन सा स्टॉक है जो यहाँ पे इंट्राडे कर सकते हैं, सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और कुछ व्यूअर्स की क्वेरी आती हुई दिखाई दी कि सर वैभव ग्लोबल के अंदर क्या करना चाहिए, पैरा केबल के अंदर मैंने यहाँ पे लास्ट हमारा जो छोटो स्टॉक आया होगा आज यहाँ पे, ठीक है, शाम को, उसमें मैंने आपको अपडेट कर दिया, जाके देख सकते हैं। कार ट्रेड डेफिनेटली दोस्तों बॉटम आउट हो चुका है, हालांकि पुल बैक में छह महीने ले सकता है, लेकिन डेफिनेटली यस मेरे हिसाब से बॉटम आउट हो चुका है। ओके, तो यहाँ पे दूसरी भी कुछ क्वेरी शॉर्ट आउट करने की जरूर कोशिश करेंगे, वीडियो को अंत तक आपको जरूर देखना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट, आज यहाँ पे दो वीडियो आए होंगे। एक तो यहाँ पे रिस्क है तो इसके स्टॉक है जो यहाँ पे काफी अच्छे रिटर्न यहाँ पे दे के जा सकता है, जो पिछले टाइम में भी अच्छे रिटर्न दिए थे और आने वाले टाइम के भी अंदर अच्छे रिटर्न दे के जा सकता है। फिर यहाँ पे दोस्तों एक छोटू स्टॉक आया होगा जो मेरे हिसाब से काफी अच्छा छोटू स्टॉक है, हमने पहले भी बताया था, और यहाँ पे अभी शायद बाइंग होती हुई जरूर दिखाई दे सकती है, तो वो छोटू स्टॉक भी आप जरूर देख सकते हैं। क्लियर? तो चलिए यहाँ पे आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट, अगर आप ध्यान से देखोगे तो निफ्टी जो है वो यहाँ पे फ्राइडे को यहाँ पे ऑलमोस्ट साइडवेज रहता हुआ दिखाई दिया। अब दोस्तों I am sure आप हमारे रेगुलर वीडियोस फॉलो करते होंगे, मैंने आपको यही समझाया था कि Nifty big bull pattern follow कर रहा है, ठीक है। और आप दोस्तों देख सकते हैं बिग बुल पैटर्न में होता क्या है, ट्वेंटी डीएमए पे सपोर्ट लेता है। और आप दोस्तों देख सकते हैं एकदम छोटी सी कैंडल है जहां पे निफ्टी का 17,484 के आसपास सपोर्ट है, और आप देख सकते हैं 17,452 यानी कि सपोर्ट ब्रेक करके निफ्टी फिर से अटेंड कर लिया अपना 20 डीएमए और फिर से ऊपर आता हुआ दिखाई दिया। ओके, और इवन दोस्तों देख सकते हैं डाउ जोन्स के अंदर यानी कि अमेरिकी बाजार के अंदर बहुत बड़ा पुल बैक था, 450 पॉइंट का फ्राइडे को पुल बैक था। हालांकि ये दोस्तों रजिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है फीबो के हिसाब से डाउ फ्यूचर्स के अंदर, डाउ जोन्स के अंदर, ओके, करीब है 34,500 का। वहीं पे डाउ फ्यूचर्स ने, माफ कीजिएगा, डाउ जोन्स ने यहाँ पे रजिस्टर फेस करने की कोशिश की और थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आई। लेकिन ऑल इन ऑल पॉइंट क्या हो जाता है, डाउ प्रॉपरली फीबो को सपोर्ट करा है, फीबो के हिसाब से यहाँ पे मूवमेंट करा है और यहाँ पे पुल बैक आता हुआ दिखाई दिया, तो काफी हाई चांसेस है कि निफ्टी के अंदर भी एक पुल बैक आ सकता है। ओके, समझ में आ रहा है? अब अगली बात करने चाहिए कि सर मान लीजिए यहाँ पे पुल बैक आता है तो कहां तक पुल बैक आ सकता है और क्या पुल बैक में कूदना चाहिए। अब सी मेंबर्स, मान लीजिए बहुत ज़्यादा गैप अप ओपन हो जाता है, ठीक है, 17,650, 17,600, तो बहुत जल्दबाजी के अंदर कूदना नहीं है, ठीक है। निफ्टी का जो रेजिस्टेंस है यहाँ पे 17,650, 15 मिनट के चार्ट के अंदर जो 200 डीमा दिखाई दे रहा है वो एक बड़ा रेजिस्टेंस है।
और यहाँ पे सेवनटीन थाउजेंड सिक्स एटी, ठीक है, ये दो बड़े रेजिस्टेंस है, यानी कि 17,650 एंड 17,680। अगर ये दो लेवल के ऊपर यहाँ पे निफ्टी क्लोजिंग देता है तो एक चांसेस है कि निफ्टी फिर से नया हाई टच कर सकता है। अगर नहीं करता तो फिर यहाँ पे मार्केट में फिर से प्रॉफिट बुकिंग कंटिन्यू रह सकती है थोड़ी बहुत। ओके, तो करना क्या है, मान लीजिए सर कल गैप अप ओपन हो जाता है, वेट करना है फॉल डाउन का, आपको देखना है 10:30 के बाद यहाँ पे निफ्टी क्या करता है, क्या निफ्टी ऊपर जाने की कोशिश करता है या फॉल करता है। अगर टॉप पे सस्टेन नहीं रहता तो मेरे हिसाब से तो 9:45 के बाद ही निफ्टी में यहाँ पे एक पॉज कैंडल आ जाएगी, ठीक है, ऊपर की लेवल से 5-6 पॉज कैंडल आनी स्टार्ट हो जाएगी। मान लीजिए यहाँ पे निफ्टी गैप अप ओपन हो जाता है, ठीक है, तो करीब यहाँ पे 9:45 के बाद ऊपर थोड़ा कंसोलिडेट करेगा करीब 15 मिनट या 30 मिनट के आसपास, फिर फॉल करेगा। ओके, तो आपको क्या करना है, आपको वेट करना है। तो टॉप पे यहाँ पे निफ्टी अगर कंसोलिडेट करता है तो बाद में क्या होता है, क्या निफ्टी फॉल करता है या ब्रेकअप करता है, यानी कि अपसाइड पे ब्रेकआउट करता है। अगर ब्रेकआउट करता है कंसोलिडेशन के बाद, यानी कि 10:30 के बाद, ठीक है, 10.30 के बाद, तो यहाँ पे निफ्टी के अंदर खरीदारी की जा सकती है। कंसोलिडेशन का जो लो होता है वो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। ओके, समझ में आ रहा है? तो अगर 17,600 के आसपास ओपन होता है तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, फिर डायरेक्ट रेजिस्टेंस है 17,650 एंड 680। तो अगर गैप अप ओपन होता है वेट करना है, अगर थोड़ा बहुत डीप आता है तो मेरे हिसाब से यहाँ पे डीप पे आप खरीदारी कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए गैप अप ओपन हो जाता है, फॉलो कर लेता है मॉर्निंग के अंदर, ठीक है, तो 17,560 रुक के आसपास सपोर्ट है, यहाँ पे खरीदारी कर सकते हैं। ओके, और स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, सिर्फ 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस होना चाहिए। मेरे हिसाब से आपको पुल बैक में अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। क्लियर? तो फॉलिंग में आपको खरीदारी करनी है यहाँ पे सपोर्ट पे, और गैप अप ओपन होता है ऊपर कंटिन्यू करता है तो आपको 10:30 तक का वेट करना है। उसके बाद देखना है क्या कंटिन्यू रहता है या फॉल करता है। अगर फॉल करता है तो आपको मेरे हिसाब से जैसे कंसोलिडेशन ब्रेक करेगा वहां पे शॉर्ट कर सकते हैं, और अगर ब्रेकआउट करता है, ठीक है, तो कंसोलिडेशन का लो का आप यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के एंट्री कर सकते हैं निफ्टी के अंदर। तो दोस्तों मेरे हिसाब से ये मंडे लॉजिक हो जाता है निफ्टी के अंदर। क्लियर, समझ में आ रहा है? अब दोस्तों वीडियो समझ में नहीं आ रहा है, मान लीजिए लॉजिक समझ में नहीं आ रहा है, थोड़ा रिवाइंड करिए, I am sure आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन शॉर्ट एंड स्वीट में निफ्टी के अंदर पार्टी शायद मंडे को एक आ सकती है। क्लियर? अगली बात करने जाए, अब बात करने जाए bank nifty के अंदर, तो सी bank nifty ने टी पैटर्न बनाई है, आप देख सकते हैं नीचे bank nifty गया था और ऊपर क्लोजिंग देने की कोशिश की है और यहाँ पे थोड़ा सा टॉप है, तो ये प्रॉपर एक टी पैटर्न वैसे तो कंसीडर किया जा सकता है। निफ्टी बैंक ने ट्वेंटी डेमा को एक रिटेन करने की कोशिश की है। तो मेरे हिसाब से bank nifty अगर ब्रेक कर लेता है आज का हाई, ठीक है, स्टेबल ओपन होने के बाद आज का हाई ब्रेक कर लेता तो bank nifty फिर से यहाँ पे 37,400 तक जा सकता है, 150 200 पॉइंट्स के टारगेट आपको दिखाई दे सकते हैं। अगर दोस्तों bank Nifty gap up open होता है, वेट करना है क्योंकि रेजिस्टेंस है 37,400 का, जो प्रीवियस डे का जो क्लोजिंग था वहां पे रेजिस्टेंस है। अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेक करता है 37,428, ओके, तो एक चांसेस है कि यहाँ पे निफ्टी बैंक 37,700 तक जा सकता है। लेकिन वेट एंड वॉच करना है 10:30 तक, ठीक है। 10:30 के बाद जो भी यहाँ पे मोमेंटम आती है उस पर आप ट्रेड कर सकते हैं। क्लियर? तो ये दोस्तों मेरे हिसाब से लॉजिक्स होने चाहिए। हालांकि डेफिनेटली चांसेस है कि bank Nifty निफ्टी ओवरसोल्ड हो चुके हैं, तो बहुत ज़्यादा फॉल की चांसेस बहुत ही रेयर दिखाई दे रहे हैं मंडे के दिनों के अंदर, यानी कि मंडे शायद बहुत ही कम है कि निफ्टी फॉल करेगा। वैसे चांसेस यही हो जाते हैं कि मॉर्निंग में फॉल करता है तो फिर से एक पुल बैक आ सकता है। क्लियर? डन। तो दोस्तों ये लॉजिक्स यहाँ पे बन जाते हैं निफ्टी bank nifty के अंदर। अब फटाफट यहाँ पे बात करनी चाहिए यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक्स के बारे में। अब दोस्तों यहाँ पे थोड़ा फोकस कीजिएगा, आपके बहुत काम आ सकता है इंट्राडे स्टॉक, ठीक है। फर्स्ट इंट्राडे स्टॉक हो चुका है यहाँ पे मैकडोनल्ड, ठीक है, यूनाइटेड स्पिरिट्स हो जाता है। अब दोस्तों ध्यान से सुनो, ठीक है, हमारे जो व्हाट्सएप मेंबर्स हैं, I think हमारे जो ग्रुप है डिस्कशन ग्रुप, उसमें मैंने यहाँ पे बोला था कि यहाँ पे मैकडोनल्ड के अंदर फोकस करो, वॉलेटाइल स्टॉक है लेकिन यहाँ पे कुछ बड़ा होने वाला है, ठीक है। I think हम पुराने मेंबर्स होंगे उनको याद भी होगा कि मैंने यहाँ पे मैकडोनल्ड प्रोवाइड किया था 766 के आसपास। उसके बाद थोड़ा ऊपर गया, प्रॉफिट बुकिंग आई और स्टॉक पीटा। हालांकि हम लोगों ने कुछ स्टॉप लॉस लगाए थे, स्टॉप लॉस हिट हुए, स्टॉक 20 डीमा पे है और फिर बड़ा पुल बैक किया। तो दोस्तों क्या साबित होता है, मैंने क्लियर कट अंदाजा लगा लिया था, हमको पता चल गया था, बोलते हैं ना भविष्यवाणी, भविष्यवाणी हो चुकी थी कि स्टॉक में बड़ी मोमेंटम आने वाली है, लेकिन स्टॉप लॉस हिट हुआ, लेकिन बाद में स्टॉक ने अच्छी मोमेंटम की। ओके, तो दोस्तों ध्यान में क्या रखना है, ये ध्यान में रखना है कि यहाँ पे मैकडोनल्ड के अंदर कल इंट्राडे पॉसिबल हो सकता है। जैसे यहाँ पे 870 ब्रेक करता है, मेरे हिसाब से एट, एट एटी, एट एटी फाइव तक ये स्टॉक जा सकता है। तो यहाँ पे मैकडोनल्ड या तो यूनाइटेड स्पिरिट्स को फोकस जरूर कर सकते हैं। ओके, और यहाँ पे दोस्तों एक बात और ध्यान में रखिएगा, भले ये इंट्राडे स्टॉक है लेकिन बिग बुल पैटर्न दिखाई दे रही है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बोला था कि यहाँ पे कुछ बड़ा होने वाला है, वो कैसे पता चला, वो यहां से पता चला। आप देख सकते हैं वन वे मूव, फिर फॉल किया, फिर कंटिन्यूअसली कैंडल्स आई, यहाँ पे थ्री वॉल्यूम्स आते हुए दिखाई दिया। ओके, ये दोस्तों क्लियर कट इंडिकेशंस थे कि यहाँ पे बड़े प्लेयर एंट्री की, फिर यहाँ पे फॉल किया, फिर से बड़े प्लेयर ने एंट्री की, और ये क्लियर कट इंडिकेशन थे कि यहाँ पे बड़े प्लेयर एंट्री कर चुके हैं, घुस चुके हैं। और दोस्तों ये अंदाजा मेरा गलत नहीं था, मैंने जस्ट जब ये वीडियो बना रहा था उससे पांच मिनट पहले मैंने चेक किया कि यहाँ पे कुछ बड़े प्लेयर डेफिनेटली होने होने जरूर होने चाहिए।
और जैसे मैंने यहाँ पे simply world dot website open की, वहाँ पे चेक किया कि बड़े प्लेयर्स है कि नहीं है, तो ये पता चला कि डेफिनेटली ब्लैक रॉक ने निवेश किया है, बड़े प्लेयर्स यहाँ पे घुस चुके हैं। वेनगार्ड ग्रुप है, फिर यहाँ पे कोटक महिंद्रा है, फिर यूटीआई एसेट मैनेजमेंट है, फिर दूसरे भी बड़े म्यूचुअल फंड्स भी आपको दिखाई दे रहे हैं। तो हमारा वन ऑफ the favourite है यहाँ पे ब्लैक रॉक जो यहाँ पे निवेश किया है, स्टेक अगस्त मंथ के अंदर इंक्रीज किया है। तो मेरी दोस्तों यहाँ पे जो सजेशन थी, मेरा जो यहाँ पे एक इंस्टिंक्ट था कि यहाँ पे बड़े प्लेयर डेफिनेटली घुसने जरूर चाहिए, बड़े प्लेयर एंट्री जरूर की होगी, वो इंस्टिंक्ट सही साबित होता हुआ दिखाई दिया। ओके, तो दोस्तों इसी की वजह से बता रहा था कि हमेशा ये देखिए कि मान लीजिए मैं कोई बोलता हूँ स्टॉक, ठीक है, प्रॉफिट बुकिंग कर लेता है, नो प्रॉब्लम, ठीक है, स्टॉप लॉस लगाए, नो प्रॉब्लम। सिर्फ ये ध्यान में रखना चाहिए कि यार ट्वेंटी डेमा के आसपास बाउंस बैक करता है, अगर यस क्लियर कट इंडिकेशन से कि वहां पे बड़े प्लेयर घुस चुके हैं। ओके, तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये स्टॉक जरूर फोकस कीजिएगा। पोजिशनली, पोजिशनली अगर ट्वेंटी डेमा के आसपास आता है वहां पे बड़ी मोमेंटम जरूर होती हुई दिखाई दे सकती है। ओके, तो अगर किसी को लॉन्ग टर्म निवेश करना है यहाँ पे ट्वेंटी डेमा का वेट कर सकते हैं, और अगर कोई ऑलरेडी निवेश करना चाहता है, ठीक है, टॉप लेवल पे भी, तो फिफ्टी फिफ्टी क्वांटिटी डाल सकते हैं, फिफ्टी क्वांटिटी अभी बाद में फिफ्टी परसेंट की क्वांटिटी बाद में ऐड कर सकते हैं। क्लियर? तो दोस्तों ये लॉजिक्स होने चाहिए। अगली बात करनी चाहिए सेकंड इंट्राडे स्टॉक के बारे में, तो मेरे हिसाब से गुजरात गैस को जरूर फोकस करना चाहिए। अब दोस्तों गुजरात गैस अगर देखोगे तो यहाँ पे फॉल कर रहा था, ठीक है, सपोर्ट बनाया, बेस बनाया, ऊपर गया, नहीं सस्टेन कर पाया और ब्रेकडाउन कर दिया। तो आपको वेट करना है ब्रेकडाउन का, ठीक है, 610 के नीचे जाता है तो फिर यहाँ पे ब्रेकडाउन कंटिन्यू होगा, 600 तक ये स्टॉक जा सकता है। ओके, तो यहाँ पे इंट्राडे हो सकता है। अगर पूछे सर मैंने यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए लिया है, क्या करूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्टॉक अभी सिर्फ साइडवेज पे है, ठीक है। हम लोगों ने पहले ही बोला था यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लो, स्टॉक के रिजल्ट भले पॉजिटिव है, मेरे हिसाब से अनुमान से थोड़े वीक थे, प्रॉफिट बुकिंग कर लो। अगर किसी ने की होती, सुना होता तो डेफिनेटली आप यहाँ पे बच जाते, ठीक है। और उसी टाइम पे मैंने बोला था ये स्टॉक 600 तक आ सकता है। I am sure definitely बहुत सारे हम मेरी बात से इत्तेफाक रखते होंगे, मैंने तभी बोला था कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लो, अभी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आने वाली है। ये स्टॉक प्रोवाइड किया था 400 से 440 से 800 के टारगेट थे, ऑलमोस्ट अचीव कर चुका था। बाद में बोला कि यहाँ पे रिजल्ट नेगेटिव है, प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। ओके, तो ये दोस्तों लॉजिक्स थोड़ा सुनिए, I am sure आपके काम आते हैं हमेशा। ओके, तो कल यहाँ पे फॉल बैक का थोड़ा वेट कर सकते हैं। तीसरा दोस्तों स्टॉक हो चुका है यहाँ पे पिरामल एंटरप्राइज का स्टॉक। मेरे हिसाब से कल इंट्राडे पॉसिबल हो सकता है, वेट करना है आपको क्योंकि ये फॉलिंग ट्रेंड में था। अगर ये आज का हाई ब्रेक किया तो स्टॉक फिर से यहाँ पे सत्ताईस सौ तक जा सकता है, तो वेट करना है। और टॉप का जैसे टॉप ब्रेक करता है, सस्टेन करता है, पाँच मिनट वहां पे एंटर कर सकते हैं। ओके, तो दोस्तों कल के लिए तीन इंट्राडे स्टॉक है, तीनों तीन इंट्राडे स्टॉक को जरूर फोकस कर सकते हैं।
क्लियर? आई होप दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ रहा है, वीडियो पसंद आ रहा है। ओके, अगर दोस्तों फिर भी कोई डाउट है तो यहाँ पे डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की ज़रूर कोशिश करूंगा। और हमारे आज के वीडियो अगर नहीं देखे एक बार जाके ज़रूर देख सकते हैं, और अगर टेलीग्राम के अंदर नहीं है जाके ज़रूर जुड़िएगा। ओके, तो चलिए यहाँ पे दोस्तों वीडियो क्लोज करता हूँ। आई होप वीडियो समझ में होगा, वीडियो पसंद आएगा और आपको सभी कुछ समझ में आया होगा। ठीक है, कोई भी क्वेरी रहती है यहाँ पे डेफिनेटली कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।